नमस्कार साथियों, राहूल जी का स्वागत है, हमारे साथ राजस्तान के मुख्यमंत्री अशोग गेलोड जी, चात्यसगर के मुख्यमंत्री गूपेश बगेल जी, हलो, डॉक्टर अभिशेक सिंग्वी और हमारे संगटन के महामंत्री केसी विने गुपाल जी मुझूद है, मैं राहूल जी से गुजारिश करूँगा, वो पहले आपको संबोधित करेंगे, बाग में आपका सवाल जवाब लेंगे, राहूल जी. नमस्कार, मैंने आप सब से काफी बार बोला है, कि हिंदुस्तान में लोक तंत्र पर आकरमन हो रहा है, और इसका हम को हर रोज नए नए उधारन मिल रहे हैं. सवाल मैंने एक ही पूछा था, फाउंडेशन पर जाता हूँ, अदानी जी की शेल कंपनीज हैं, अदानी जी की शेल कंपनीज हैं, उसमें बीस हजार करोड रुपिया, किसी ने इन्वेस्ट किया, अदानी जी का पैसा नहीं है, अदानी जी का इंफरस्ट्रॉक्चर बिजनिस है, पैसा किसी और का है, सवाल ये है, ये जो बीस हजार करोड रुपिय हैं, ये किस के हैं, ये सवाल मैंने पूछा, मैंने पार्लिमन्ट हाउस में प्रूफ देखे, जो मीडिया रिपॉर्ट से मैंने निकाला, अदानी जी और नरेंदर मोदी जी के रिष्टे के बाने में, डीटेल में बुला, रिष्टा नया नहीं है, रिष्टा पुराना है, जब नरेंदर मोदी जी गुजरात के सीएम बने थे, तब से रिष्टा है, और उसके बहुत सारे पबलिक प्रूफ्स हैं, हवाई जहाज में मैंने फोटो दिखाई, नरेंदर मोदी जी बड़े कमफर्ट में बैठे हुए थे, अपने दोस्त, अपने मित्र के साथ, पार्लिमेंट में मैंने दिखाई, ये सवाल मैंने पूछा, फिर मेरी स्पीच को एक्सपंज किया गया, मैंने स्पीकर को डीटेल चिट्थी लिखी, पॉइंट बाइ पॉइंट, कि मैंने कहा कि एरपॉर्ट्स अदानी जी को रूल बदल के दिये गए हैं, ये लीजिए रूल की कॉपी जिसको बदला गया है, चिट्थी लिखी, कोई फरक नहीं पड़ा, फिर मेरे बारे में मंत्रियों ने पार्लिमेंट में जूट बोला, बोला कि मैंने विदेशी ताकतों से मदद मांगी, मैंने ऐसी कोई बात नहीं किये, मैंने कहा, स्पिकर से, मैंने जाके कहा, स्पिकर सर, पार्लिमेंट का नियम है, कि अगर किसी मेंबर पर कोई एक्यूदेशन लगाता है, तो उस मेंबर को जवाब देने का हक होता है, मैंने एक चिट्थी लिखी, उस चिट्थी का जवाब नहीं आया, दूसरी चिट्थी लिखी, उस चिट्थी का जवाब नहीं आया, फिर मैं स्पिकर के चेम्बर में गया, मैंने स्पिकर सर से कहा, स्पिकर सर, ये कानून है, ये रूल है, इन्होंने जूटा अरोप लगाया है, मुझे आप बोलने क्यूं नहीं दे रहे हैं, स्पिकर सर मुस्कुराते हैं, कहते हैं, मैं नहीं कर सकता, और फिर उसके बाद, आपने सब ने देखा क्या हुआ, सवाल पूछना मैं बंद नहीं करूँगा, नरेंदर मोदी जी का, अधानी के साथ क्या रिष्टा है, और बीस हजार करोर रुपे किस के हैं, मैं पूछता जाओंगा, मुझे कोई डर नहीं लगता है इन लोगों से, और अगर ये सोचें, कि मुझे डिस्क्वालिफाइ करके, धमका के, जेल में डालके, मुझे बंद कर सकते नहीं, मेरी वो हिस्ट्री नहीं है, मैं हिंदुस्तान के लोक तंत्र के लिए लड़ रहा हूं, और मैं हिंदुस्तान के लोक तंत्र के लिए लड़ता रहूंगा, किसी चीज से नहीं ड़ता हूं, ये सच चाहिए, अब आप सवाल पूछिये, एक एक करके, एक एक करके, प्लीज हामोई, I'll say it in English also, I'll say it in English also, the question begins a few weeks back in Parliament where I asked the Prime Minister a very specific set of questions. Question number one, 20,000 crore rupees or 3 billion dollars are in shell companies owned by Mr. Adani. Mr. Adani could not have generated this money. He's an infrastructure business. Where did this money come from? Whose money is it? That was the first question. Whose shell companies are there? These companies are working in the defense field. Why does nobody know whose money this is? There is a Chinese national involved in this. Why is nobody asking the question, who is this Chinese national? That was the first question. Second question was, set of questions with proof. What is the Prime Minister's relationship with Mr. Adani? I showed the picture of the Prime Minister and Mr. Adani's plane relaxing. I gave documentation about the defense industry, about the airports, about statements made in Sri Lanka, about statements made in Bangladesh, pictures of Mr. Narendra Modi sitting with the State Bank Chairman in Australia, and I put this proof on the table. Immediately after that, the BJP started its work. My speech was expunged. I wrote a letter to the Speaker with a detailed explanation. On the defense industry, on the airports, with press clippings, supporting documents, legal documents, and said, this is the supporting foundation of my speech. I have not made this speech. I have not invented this. This is detailed research. Here it is. Nothing happened. Nothing was revoked. My speech today is not part of the record of Parliament. The same, by the way, was done with Mr. Kharki. After that, BJP ministers lied about me in Parliament. They made the statement to distract from the Adani issue. The whole game, disqualification, and all these statements are to distract from the central question, whose money is it? 20,000 crores, whose is it? That's the main question. The whole thing is to distract. So, they said that I have asked foreign forces to help India. Most ridiculous statement. I have never made such a statement. You can look at all the conversations I had in the United Kingdom. Not one such statement was made. In fact, I said, this is India's problem. India has to resolve this problem, right? A minister lies on the floor of the House. I wrote to the speaker, and I said, Speaker, sir, it is my right as a Member of Parliament, when somebody makes an accusation, to state my position. Please let me state my position. The first letter is not answered. I then write a second letter, with more details, saying the names, and what was said. Still no answer. I then go to the speaker's chamber, and I say, Speaker, sir, what is going on? We live in a democracy. You are the defender of that democracy. Why are you not letting me make my statement? The speaker smiles and says, I cannot do that. Come and have a cup of tea with me. Right? So, this is the whole drama that is being orchestrated to defend the Prime Minister from the simple question. Whose 20,000 crore rupees, whose 3 billion dollars went to Mr. Adani's shell companies? Yes, jee, Mohit. Eek minute. Raul ji, Raul ji, Mohit Dube hoon hai. Mera sawaal ia hai ki you are shaheido... By the way, sorry, I just need to finish that. I left out a part. Look, I am here defending the democratic voice of the Indian people. I will continue to do that. I am not scared of these threats, of these disqualifications, of these allegations, of these prison sentences. I don't care. I am not scared of them. Okay? These people don't understand me yet. I am not scared of them. They are used to everybody being scared of them. I am not scared of them. Right? And I will continue to ask the question. What is the Prime Minister's relationship with Mr. Adani? It is an old relationship. It is a relationship that began when he was Chief Minister of Gujarat. Mr. Adani constructed the idea of resurgent Gujarat. Organized all that. This is a partnership. It is a close partnership. I am going to keep asking that question. Rahul काम है वो मैं करता जाओंगा आज जी अन्वर अन्वर आज के हिंदुस्तान में आज के हिंदुस्तान में जो पहले राजनेतिक पार्टियों को सपोर्ट मिलती थी मीडिया से मिलती थी बाकी institution से मिलती थी वो नहीं मिलती है तो opposition की parties को एक ही रास्ता है जनता के बीच में जाने का अजी आन्वर सर भारती जनता पार्टी ने आप पर उबी सी समुदाय के अपमान का आरूप लगाया है इस पर आप क्या जबाब पिचारा होना चाहिए नफरत नहीं होनी चाहिए हिंसा नहीं होनी चाहिए तो मेरी position बिल्कुल clear है यह भी सी का मामला नहीं है यह नरेंदर मोदी जी और अदानी जी के रिष्टे का मामला है बीस हजार करोड रुपे जो अदानी जी को पगानी कहां से मिले उसके बारे में मैं सवाल पूछ रहा हूँ और उसकाज़ाब चाहिए BJP दियान को बढ़काने की कोशिक करती है कभी OBC की बात करेगी कभी विदेश की बात करेगी कभी कुछ और बात करेगी कभी Mobilification की बात करेगी मगर सवाल यह जुए है 20,000 को रुपे 3 billion dollars किसका था संजय मिश्र और वो अधानी का पैसा नहीं हो सकता संजय मिश्र आपने कहा आप धरते नहीं है लेकिन state के target पे है और state आपके खिलाफ है पूरी state पूरी machinery आपके खिलाफ है ऐसे में आपके सामने challenges बहुत बड़ा है तो रास्ता क्या है देखे वह या चाहे state हो चाहे कुछ भी हो मैं सचाई को देखता हूँ मुझे और किसी चीज में इंटरेस्ट नहीं है मैं सचाई बोलता हूँ राजनेती में ये fashionable बात नहीं है मगर ये बात मेरी खून में है मैं और कोई रास्ता निकानी नहीं सकता हूँ तो मेरा काम ये है ये मेरी तपस्या है जीवन की तपस्या है उसको मैं करता जाऊंगा चाहे मुझे डिस्क्वालिफाइ करें मारे पीटे जेल में डालें मुझे कोई फर्व नी परता मुझे अपनी तपस्या करनी है इस देश ने इस देश ने मुझे सब कुछ दिया है शान्त हो जाईए इस देश ने मुझे सब कुछ दिया है प्यार दिया है इज़त दी है इसलिए मैं ये करता हूँ सुप्रिया राउल सर बीजेपी के जो लीडर्स आप पर अटाक कर रहे हैं उस पर आप क्या कहेंगा और इसके लावा वाइनार्ड वहाँ पर जब से ख़वर गई है वहाँ पर लोग बहुत डिस्विलीफ में है प्रोटस भी रप्ट हो रहा है आप अपनी कॉंस्टिटुएंसी के लोगों को क्या कहना चाहिए नहीं मैंने सोचा है कि मैं अपनी देखे मैंने कॉंस्टिटुएंसी में भी बोला कि वाइनार के लोगों के साथ मेरा परिवारिक रिष्टा है फैमिली प्यार का रिष्टा है तो मैंने सोचा कि मैं वाइनार के लोगों के लिए अपनी एक चित्थी लिखून के लिए कि मेरे दिल में उनके लिए क्या है तो वो तो मैं रिजॉल्व कर दूँगा उनका देखिए बीजेपी के नेताओं का काम यही है देखिए वो सब नरेंद्र मोधीजी से डरते हैं कानण आप जानते हो नरेंद्र मोधीजी ने कहा कि देखिए ध्यान अटाना है वो सब जानते हैं अधानी जी और नरेंदर मोधी जी कर रिष्टा सारे के सारे जानते हैं क्या रिष्टा है सब जानते हैं मगर ड़ते हैं तो अगर नरेंदर मोधी जी रहो इंसे कहा कि भाईया ध्यान उधर करो ध्यान उधर करेंगे मगर सवाल यही है 20,000 करोड रुपए किसका है जैने अंदर जैने अंदर राहुल जी राहुल जी पूरी कॉंग्रेस पार्टी सर पूरी कॉंग्रेस पार्टी है कह रही है कि आप चाहे वो गुजरात कि कोट ने आपको सजा सुनाई या आपका निलंबन हुआ ये सब कुछ केंद्र सरकार प्रधान मंत्री के इशारे पर हो रहा है लेकिन बीजेपी कह रही है कि कानून ने अपना काम किया है तो यह दलील है कि कानून ने आपको सजा दी है और उसी की वज़े से आपका निलंबन भी हुआ है इस पर आप क्या करेंगे लीगल मैटर है मैं हिंदुस्तान के लीगल सिस्टम को रिस्पेक्ट करता हूँ मैं लीगल मैटर पे इस प्रेस कॉंफरेंस पे बात नहीं करना चाहता हूँ हाँ संजीव अगर आपके लीगल सवाल होंगे तो आप हमारी लीगल टीम से पोच लीजिये No, look, please, please understand why I've been disqualified I've been disqualified because the Prime Minister is scared of my next speech he's scared of the next speech that is going to come on Adani right I've seen it in his eyes so he's terrified of the next speech that is going to come and they don't want that speech to be in Parliament that's the issue that is why first the distraction now the disqualification please don't be confused about this matter there is a there is a deep relationship between Narendra Modiji and mr. Adani there is there is a question 20,000 crore rupees have suddenly arrived in mr. Adani shell companies where is this money come from whose money is it it is some of these companies are defense companies why is the defense ministry not asking this question why is the defense ministry not asking the question but please explain to us who whose money is this that is being spent on our drone development that is being spent on our missile development that is being spent on our ordinance production why is the defense ministry not asking this question I'm injury manjari manjari please take me take with banjari I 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 उन्होंने इस बात में हमारी सपोर्ट की और हम सब मिल के काम करेंगे रंजीता रंजीता रहुल जिस बयान को लेकर आपको ये सजा सुनाई गई है क्या आपको लगता है आपको अफसोस है उस बयान को लेकर क्या कहेंगे उस बयान पर अब देखिए अब ये लीगल अब ये लीगल डिसकॉशन है उस पर मैं टिपनी नहीं करना चाहता हूँ क्योंकि ये कॉर्ट में मामला है मगर मैं मैं जो भी सवाल उठाता हूँ वो सोच समझ के उठाता हूँ हाँ जी निरज अभी कुछी दिन पहले लक्षद्वीब के सांसर मुहम्मद फैजल के सदस्ता गई थी और बार में हाई कोट नहीं स्टे कर दिया था अभी उनकी मेंबर सिवरी इंस्टेट नहीं हुई है कि सुन लिजिए अभी उनकी सदस्ता रिंस्टेट नहीं है लेकिन अगर उपरी अदालत से आपको इस्टे मिलता है तो आपको उमीद है कि लोग सबाई स्पीकर भी आपकी सदस्यता को बाहल कर देंगे मुझे उमीद में कोई इंट्रेस्ट नहीं है चाहे मुझे सदस्यता मिले ना मिले मैं अपना काम करूँगा अगर ये मुझे पर्मड़ी डिसक्वालिफाय कर तो भी मैं अठना काम करूँगा अगर मिझे मुझे रिइंस्टेट कर दे तो भी मैं अठना काम करूँगा मैंने आप से कहा मुझे अपनी तफज्या करनी है मैं उसको करके दिखाऊंगा आपके लिए अपने लिए एक मिनिट रमन एक मिनिट रमन इस नोट अप टो मी इट अप टो कॉंग्रेस प्रेजिडेंट कौन जाएंगे रहुल जी रहुल जी मेरा स्वाथ आपके हाँ बैठे हैं दोनों मुख्यमंत्रियों का भी अडानी जी से रिस्ता है उनके साथ ले इन का मामला है लेकिन का मामला रोकेंगे ये लोगे जिनके पास जो भी स्टेट का अनके साथ रनाता है जो भी विजिनेस चल रहा है देखिएठे हैं सिंपल सी बात है आप डिस्ट्रैक करने की कोशिच मत कीजिए 20,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 सर पालों एक मिनिट मैडम मैडम आप लोग तंत्र को समझे ये जो पैनिक रियाक्षिन इन्नों ने किया है नरेंद्र मोदी जी ने इससे सबसे जाओन जाओधा मिलेगा विपक्षव यह फाप्ष्क शो यह इन्न आपीद्ट कि एक सवाल आ गिया रहे कि जनता जानती है कि अधानी जी भ्रश्ट व््यक्ति हैं अब जत्व सवाल कि जंता की माइंड में ये सवाल उठा है कि इस भ्रश्ट व्यक्ति को हिंदुस्तान का प्रधान मंत्री क्यों बचा रहा है यह मतलब अब सब कुछ बीजेपी के लोग नरेंद्र मोधी जी सब कुछ इस वियक्ति को बचाने के लिए क्यों कर रहे हैं दूसरा सवाल बीजेपी के लोगों ने कहा कि अदानी पर आकरमन देश पर आकरमन है मतलब इनके माइंड में देश अदानी है और अदानी देश है बात समझ ये राउल जी मेरा सवाल आप से ये है कि जब आप ये फैसला सामने आया आपको मैक्सिमम परिशमेंट जो है इसमें जो सकती है वो आपके लिए मुकररर की गई इस पीच कई लोगों ने ये भी कहा आपके पार्टी के भी इक सांसर ने कहा कि कम से कम जज को ये देखना चाहिए था कि सामने जो शक्स है वो गांधी परिवार से आता है इस पर आप क्या क आपको लगता है मैक्सिमम परिशमेंट जो है केस में मैक्सिमम परिशमेंट आपके लिए जए क्रकर की गई चैया शक्लाख प्राटी की जिन अफ्सके न ही मैं तो मैं च्रहां थन साल लोते दसालों ऑदो मिल जाता मुझे क्या कर पड़ रहा है या रजी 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 मै मै I have only one step and that step is to fight for the truth in this country and to defend the democratic nature of this country that is under please let me finish Rajdeep unless you want to answer it for me you do that also sometimes yeah so my job as I see it is to defend the democratic nature of this country and I will do whatever I have to do whatever I have to do to defend the democratic nature of this country what does that mean that means defending the institutions of this country that means defending the voice of the poor people of this country that means telling the people of this country the truth about people like Mr. Adani who are basically exploiting the relationship they have with the prime minister yeah Pallavi Pallavi please one second let's go look I am see these are legal matters it makes me no difference I told them it makes me no difference if I am disqualified not qualified whatever it makes me no difference disqualify me disqualify me for life put me inside jail I will keep going I will not stop Mr. Gandhi yeah Pallavi two things here one are you worried or apprehensive about the political relevance of say the opposition and the do I look worried to you do I look worried to you I am excited I am happy that these people have given me the best gift they could give me and second Mr. Gandhi is that BJP's reaction since yesterday is that if you hadn't torn the ordinance then then perhaps you wouldn't be facing the law today your response to that my response to that is that when somebody is guilty of something they want to distract everybody's attention right if you catch a thief the first thing he says is I didn't do it the second thing he says look there look there look there look there right that's what the BJP is doing we have caught 20,000 crore rupees entering Mr. Adani's companies nobody knows whose money that is that money cannot be Mr. Adani's money he does not generate this type of money so that money has come from someone all this OBC disqualification anti-national all this is to distract from the panic that the Prime Minister is feeling that his relationship with Mr. Adani is going to be exposed let me tell you that relationship is going to be exposed nobody is going to stop that it is going to happen because the opposition is going to press this thing until we find the answer yes Raviy sisoriya ji go give it Raviyan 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 so please please if you want to work for the BJP then bring a BJP flag symbol here and put it on your chest then I'll answer you the same way I answer them don't pretend to be a press man Raviyan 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 Amen Raviyan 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 BJP के लोग यह बार बार यह बात कहते हैं कि आपने जब विदेश में जाके भाशन दिया तो लोँ ने कहा मांग लेते तो जब ये लोग कहते राहुल गांधी माफी मांग लेते तो राहुल गांधी क्या सोचते हैं राहुल गांधी सोचता है मेरा नाम सभरकर नहीं है मेरा नाम गांधी है गांधी किसे दमाप ही नहीं मांगता और मैंने कहा पार्लिमन धाउस में कहा कि भईया मुझे बोलने दीजे ना एक बार तो बोलने दीजे दो बार चिट्थी लिखी तीसरे बार मैं परस्नेली स्पीकर से आगे कहता हूं स्पीकर सर प्लीज आप डिमोक मुझे जागे मोदी जी से पूछना पड़े वो तो करने नहीं देंगे तो मेरा जो पॉइंट है इस देश में लोकतंत्र खतम हो गया है इस देश के लोग जो इनके दिल में है हमारे दिल में है बोलनी सकते हैं इस देश के इंस्टिटूशन पर आक्रमन हो रहा है और उस आक्रमन का मेकनिजम क्या है उस आक्रमन का मेकनिजम नरेंद्र मोदी जी और अदानी जी का रिष्टा है वो फांडेशन है मैं नरेंद्र मोदी जी पर सवाल नहीं पूछ रहा हूँ मैं अदानी जी पर सवाल पूछ रहा हूँ बीजेपी अदानी जी को क्यों प्रोटेक क भुआ酌 के रखेसे हैं लुए झाल टतौ के रट्रो नाल को जिएवन स्टुडना क्रिश horrसा है झाल झाल